हेलो एवरीवन, computer lab में आप सबका स्वागत है। आज हम wordpad की तीसरी क्लास में पूरी view tab सीखने वाले हैं, जो कि काफ़ी इजी है, इसलिए इसे सीखने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो आइए इसे सीखने के लिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो हम आ गए हैं अपने wordpad के डॉक्यूमेंट पर और अब हम क्लिक करेंगे view tab पे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं व्यू पर तो हमारी view tab ओपन हो जाती है। हमारे रिबन पर जो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं वो हमारे view tab के ऑप्शन हैं। और इसमें सबसे पहला ग्रुप जो हमें मिलता है वो है जूम। इसमें हमें ऑप्शन मिलता है zoom in, zoom out, 100%। ये हम पहले भी पेंट में कुछ देख चुके हैं, ऐसा ऐसा है ना। आप कुछ भी जूम करके देखना चाहते हो तो आप करेंगे zoom in, यानी कि ये क्या करेगा, आपके डॉक्यूमेंट को जूम करके दिखा देगा, उसे बड़ा करके दिखा देगा। जितनी बार आप क्लिक करेंगे ये उतनी बार जूम होता चला जाएगा। ये देखिए यहाँ नीचे स्टेटस बार पर दिखा भी रहा है कि ये अब 180% है। 100% हमारा नॉर्मल होता है, ये जूम होकर 180% हो गया है। ठीक है, तो ये तो है zoom in, यानी कि जूम करके देखना हो, बड़ा करके देखना हो। इसका अपोजिट है जूम आउट, यानी कि छोटा करके देखना हो तो, यानी कि अब आपको इसे वापस छोटा करना है तो आप क्लिक करेंगे जूम आउट और ये छोटा होता चला जाएगा। और इन केस अगर आप चाहते हैं कि मैं एक ही क्लिक में इसको नॉर्मल कर दूं, यानी कि 100% हो जाए ये, तो आप क्लिक करेंगे यहाँ 100% और ये एक ही क्लिक में आपके डॉक्यूमेंट को नॉर्मल व्यू पर ले आएगा, यानी कि 100% पर ले आएगा। तो ये तो था हमारा ग्रुप जूम। सेकंड जो हमें मिलता है वो है शो और हाइड, यानी कि यहाँ से आप अपनी इन दो चीज़ों को शो या हाइड कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि रूलर या स्टेटस बार दिखाई दे हमारी इस विंडो में, wordpad के डॉक्यूमेंट में, या ना दिखाई दे। टिक मार्क है तो ये दोनों चीज़ें हमें नजर आ रही हैं। रूलर है हमारा, देखिए ये रहा रूलर, ये हमें बताता है हमारा पेज कहाँ से शुरू होता है, कहाँ खत्म होता है और किस एरिया में हम लिख रहे हैं। ओके, ये रूलर है हमारा, टिक मार्क है तो शो हो रहा है। सेकंड है स्टेटस बार, जो कि हमारा स्टेटस बताती है, जो कि यहाँ है इस वक्त हमें बता रही है कि हम जो है डॉक्यूमेंट को कितने प्रतिशत पर देख रहे हैं, कितना हमने इसको जूम कर लिया है। और कैप्स लॉक ऑन है या ऑफ है, अगर ऑन है तो यहाँ पे सी ए पी यानी कि शॉर्ट फॉर्म में कैप्स लिखा आएगा, अगर ऑफ है तो ये गायब हो जाएगा। ये हमें स्टेटस बताती है। ठीक है, तो इन पर टिक मार्क है तो हमें ये दोनों चीजें शो हो रही है। अगर आप टिक मार्क हटा देते हैं, जैसे कि रूलर पे से टिक मार्क हटा दिया तो देखिए डॉक्यूमेंट पे से मेरा रूलर गायब हो जाता है। ऐसे ही अगर आप स्टेटस बार पे से टिक मार्क हटा देते हैं तो देखिए मेरी स्टेटस बार भी यहाँ से गायब हो जाती है। अगर आपको चाहिए तो ये टिक मार्क कीजिए, आपका रूलर वापस आ जाएगा। स्टेटस पर क्लिक कीजिए तो आपकी स्टेटस बार भी वापस आ जाएगी। तो ये तो था show hide, आप देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास यहाँ पर सेटिंग्स, और उसमें फर्स्ट ऑप्शन हमें मिलता है word wrap. देखिए हमने नोटपैड में भी word wrap किया था, जिससे क्या होता था, आप कुछ भी टेक्स्ट लिखते थे तो वो एक पेज में ये आपकी विंडो पर एडजस्ट हो जाता था, आपको एक ही विंडो पर दिखाई देता था। और अगर आप ऑफ कर देते थे तो क्या होता था, एक ही लाइन में आपका टेक्स्ट जो है चलता रहता था, चलता रहता था, आपका पेज बड़ा होता चला जाता था।
सेम ऑप्शन हमें यहाँ मिल रहा है, लेकिन यहाँ हमें और भी कई ऑप्शन मिल रहे हैं। यहाँ बाय डिफॉल्ट जो ऑप्शन सिलेक्ट रहता है वो है रैप टू रूलर, यानी कि हमारा टेक्स्ट हमारे रूलर के अकॉर्डिंग एडजस्ट रहे। यहाँ पर आप कुछ भी टाइप करेंगे तो वो आपके इन रूलर के अकॉर्डिंग जो है एडजस्ट होता चला जाएगा, इसी गैप में फिल होता चला जाएगा। देखिए हमने जो लिखने के लिए एरिया डिसाइड कर रखा है, इंडेंट सेट कर रखे हैं, वो देखिए यहाँ से यहाँ तक है, है ना। तो आप कुछ भी लिखेंगे तो ये इस एरिया से बाहर जाएगा ही नहीं। ये देखिए इन रूलर के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा टेक्स्ट जो है एडजस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो था हमारा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर रैप टू रूलर, जो बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट रहता है। और फिर हमें मिलता है यहाँ पर ऑप्शन रैप टू विंडो। इस पर आप क्लिक करते हैं तो आपकी जो विंडो नजर आ रही है डॉक्यूमेंट की, हमारा पेज उतना बड़ा हो जाएगा और उस विंडो के अंदर हमारे टेक्स्ट को एडजस्ट करेगा। यानी कि अब रूलर के अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं करेगा, हमारी जितनी भी स्क्रीन है, जितनी विंडो है, जितनी बड़ी, उस पूरे एरिया पर हमारे टेक्स्ट को एडजस्ट करेगा कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैं एंटर कहीं भी नहीं प्रेस कर रहा हूँ, ये अपने आप इस एरिया में हमारे टेक्स्ट को एडजस्ट कर रहा है। ठीक है, तो ये पूरी विंडो पर एडजस्ट करेगा। वो रूलर के अकॉर्डिंग था, ये हमारी विंडो की विड्थ के अकॉर्डिंग टेक्स्ट को एडजस्ट कर रहा है। और अगर आप सिलेक्ट करते हैं नो रैप तो ये ऑप्शन ऑफ हो जाता है। ठीक नोटपैड में जैसे ऑप्शन था ना, अगर आप ऑफ कर देते थे तो क्या होता था, एक ही लाइन में ये पूरा टेक्स्ट लिखता रहेगा जब तक आप एंटर प्रेस नहीं करेंगे। जब तक आप एंटर प्रेस किए बिना लिखते जाएंगे हमारे इस पेज की विड्थ जो है वो बढ़ती चली जाएगी। देखिए ये पूरा टेक्स्ट अब एक ही लाइन में आ गया है। अब आपको इसे देखना है तो आपको इसे स्क्रॉल करके ऐसे देखना पड़ेगा। ठीक है, यानी कि अब ये इसको रैप कर ही नहीं रहा है, एक ही लाइन में बढ़ता रहेगा जब तक आप एंटर प्रेस नहीं करोगे। तो यहाँ से आप अपने मर्जी का कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। By default wrap to ruler he select रहता है और वही अच्छा लगता है। एक पेज पर प्रॉपर राइटिंग आप कुछ इसी तरीके से करते हैं तो आप इसे ऐसे ही रखेंगे, रैप टू रूलर। नेक्स्ट चीज जो हमें मिलती है वो है measurment units, यानी कि हमारा जो ये रूलर है इसमें मेजरमेंट कैसे नजर आए, यूनिट क्या हो नापने की। इंचिस में हो तो ये इंचिस के गैप पे दिखाएगा, एक इंच, दो इंच, तीन इंच, इस तरीके से। और अगर आप क्लिक करते हैं सेंटीमीटर्स तो इस पेज पर हमारे रूलर पर सेंटीमीटर्स आ जाएंगे, ये सेंटीमीटर्स में दूरी बताएगा। और अगर आप क्लिक करते हैं पॉइंट्स तो पॉइंट्स में आ जाएगा, और अगर पीकास पे क्लिक करते हैं तो अकॉर्डिंग टू पीकास आ जाएगा। ऐसे ही आप इन सेंटीमीटर पॉइंट्स में से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे इंच ही पसंद है, इंच में ये अच्छे से नज़र आता है। One two three four five six inch में देखिए हमारा यहाँ पर है पेज, तो ये अच्छा लगता है, तो आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये आपकी मर्जी है, आप सेंटीमीटर्स में चाहे तो सेंटीमीटर्स में भी देख सकते हैं। ये हमारे ऊपर है कि हम अपने रूलर को किस यूनिट के अकॉर्डिंग देखना चाहते हैं। तो इसे इंचेस ही कर लेते हैं। तो ये थे हमारे टूल्स, हमारे ऑप्शंस व्यू टैब में। सीखने के लिए काफ़ी छोटी और आसान टैब थी ना, लेकिन फिर भी इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो आपको पता रहनी चाहिए। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें आपने wordpad में मौजूद पूरी व्यू टैब सीख ली है। ये काफ़ी आसान ऑप्शंस थे, काफ़ी आसान टूल थे, लेकिन कुछ ऐसे टूल थे, ऐसे ऑप्शन थे जो आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता है तो आपका काफ़ी काम आसान हो सकता है। अगर आपको आज की हमारी ये क्लास यानी कि वीडियो पसंद आई, लाइक कीजिए, और अगर आप पढ़ने लिखने के इस सफ़र पर हमारे साथ इसी तरह बने रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने सवाल और सजेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। जल्द मिलेंगे आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक जो सीखा उसकी प्रैक्टिस कीजिए। Bye bye.